तो आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे अपने Respiratory System के बारे में और यहाँ पे हम लोग अपने कंप्लीट Respiratory System को कवर करेंगे, जिसमें हम लोग यहाँ पे anatomy and physiology of respiratory organs और Mechanism Of Respiration एंड हमारा Lungs Capacity और Lungs Volume, यानी यहाँ पे हमारे Respiratory System के अंदर जितने भी टॉपिक्स हैं सब कुछ यहाँ पे आज की वीडियो में कवर हो जाएंगे। और यहाँ पे देखो जो हमारा यूनिट थर्ड का पार्ट टू है यूरिनरी सिस्टम, तो प्रोबेबली उसका भी वीडियो आप लोग को आज ही देखने को मिल जाएगा। नोट्स आप लोग को इसकी शाम तक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और टेलीग्राम पे मिल जाएगी। एंड यहाँ पे देखो जो हमारी यूनिट फोर है तो उसकी भी हम आप लोग को चलो हैंड रिटन नोट्स प्रोवाइड करवा देंगे। वीडियो लेक्चर्स यहाँ पे पॉसिबल नहीं है, but hand written notes provide करवा देंगे। एंड यूनिट फाइव आप लोग थोड़ा सा मैनेज कर लेना, बाकी आप लोग कॉपी और पेन लेके बैठ जाइए और हम लोग अपना आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो बात करें हम लोग यहाँ पे अपने Respiratory System के बारे में, तो यहाँ पे देखो Respiratory System क्या करेगा, रेस्पिरेशन करेगा। रेस्पिरेशन, अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि आप लोगों ने इस वर्ड का नाम ना सुना हो। Respiratory System क्या होता है हमारा, श्वसन तंत्र। यानी यहाँ पे देखो, अच्छा जब भी आप लोग यहाँ पे इस रेस्पिरेशन वर्ड का नाम सुनते हो तो आप लोग के दिमाग में क्या आता है? I think आप लोग के दिमाग में यही आता होगा, सांस लेना सांस छोड़ना, है ना, यही आता होगा। यानी सिंपली अगर हम लोग बोले तो रेस्पिरेशन नाम सुनते आप लोग के दिमाग में ब्रीथिंग वर्ड आता होगा और आप लोग बिल्कुल यही समझते होगे कि respiration is equal to breathing, है ना। रेस्पिरेशन हमारा ब्रीथिंग के बराबर ही होता है, यानी जो ब्रीथिंग है वही रेस्पिरेशन है। बट यहाँ पर देखो एक्चुअल में ब्रीथिंग हमारा रेस्पिरेशन का एक स्टेज होता है, या फिर कह सकते हो एक पार्ट होता है। रेस्पिरेशन हमारी एक बहुत ही अलग सी चीज़ है जिसके बारे में आज हम लोग काफ़ी डिटेल में बात करेंगे। बाकी यहाँ पे देखो आप लोग को इतना तो पता है कि रेस्पिरेशन में होता क्या है। अगर ब्रीथिंग की चलो बात कर लें तो क्या होता है, हम लोग ऑक्सीजन अंदर लेते हैं और बाहर क्या छोड़ते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, यानी ऑक्सीजन को इनहेल करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करते हैं। अच्छा चलो ये तो आप लोग को पता है, लेकिन क्या आप लोग को ये पता है कि हम लोग ऑक्सीजन लेते क्यों हैं और ये ऑक्सीजन हम लोग लेते हैं तो जाती कहाँ है, और ये कार्बन डाइऑक्साइड जो बाहर आ रही है ये आती कहाँ से है, ये कार्बन डाइऑक्साइड बनती कहाँ पे है? सो यहाँ पे देखो यही सब तो है हमारा रेस्पिरेशन। चलो इसको हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा एक बेसिक ओवरव्यू देखते हैं, ठीक है। थोड़ा सा वैसे आप लोगों को पता है इसके बारे में, आइडिया है आप लोग को, अभी लग जाएगा, कैसे पता है अभी पता चल जाएगा। देखो बेसिक अगर हम लोग यहाँ पे अपने रेस्पिरेशन के एक बेसिक फिनोमेना की बात करें तो यहाँ पे हमारा क्या होता है, हम लोग ऑक्सीजन को यहाँ पे क्या करते हैं, अपने अंदर इनहेल करते हैं और हमारे कार्बन डाइऑक्साइड को यहाँ पे क्या करते हैं, एक्सहेल करते हैं, यानी बाहर छोड़ते हैं। अब यहाँ पे देखो एक्चुअल में होता क्या है, देखो जैसे कि अगर हम लोग बात करें तो रेस्पिरेशन मेनली हमारे यहाँ पे देखो हम लोग सांस कहाँ से लेते हैं, देखो आप लोगों को लगता है कि हम लोग सांस नाक से लेते हैं। देखो नोज तो हमारा सिर्फ एक पाथवे है, मेन हम लोग सांस अपने लंग्स से लेते हैं, अपने फेफड़ों से लेते हैं। सो अगर हम लोग यहाँ पे बात करें अपने लंग्स की, तो देखो यहाँ पे देखो अभी काफ़ी डिटेल में देखेंगे कैसे अंदर तक देखेंगे, बट अभी एक ओवरव्यू आप लोग समझो होता क्या है।
देखो जैसे हम लोग हम लोगों ने यहाँ पे अपनी आ, कह सकते हो कि ऑक्सीजन इनहेल करी एनवायरनमेंट से, तो हुआ क्या, देखो वो ऑक्सीजन गई हमारे लंग्स के पास। अब लंग्स क्या करता है, लंग्स हमारा इस ऑक्सीजन को ट्रांसफ़र करता है हमारे ब्लड के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले लंग्स के पास ऑक्सीजन गई, ऑक्सीजन ने लंग्स ने क्या किया, ऑक्सीजन को ब्लड के पास ट्रांसफ़र किया। और ब्लड क्या करता है, ध्यान से सुनना, ब्लड यहाँ पे इस ऑक्सीजन को हमारा सप्लाई करता है कहाँ पे, हमारी सेल्स के अंदर, ठीक है। और सेल्स क्या करती हैं, सेल्स हमारा इस ऑक्सीजन को यूज करती हैं अपने डिफरेंट डिफरेंट मेटाबॉलिक प्रोसेस के लिए। कौन सी मेटाबॉलिक प्रोसेस, अरे वही मेटाबॉलिक प्रोसेस जो आप लोग बायोकेमिस्ट्री में पढ़ चुके हो, ग्लाइकोलिसिस, लिपिड मेटाबॉलिज्म, यहाँ पे ये सारी जो प्रोसेस होती हैं उन्हीं सब में हमारी ऑक्सीजन यूज होता है। यानी ये जो हमारा जितना भी मेटाबॉलिज्म का प्रोसेस होता है तो वहाँ पे क्या होता है, हमारी ऑक्सीजन यहाँ पे कंज्यूम होती है। और ध्यान से सुनना, इसी मेटाबॉलिज्म रिएक्शन के थ्रू क्या होता है, ये जब हमारी मेटाबॉलिज्म की प्रोसेस होती है, जैसे कि अगर हम लोग एग्जांपल लें तो जो हमारा ग्लूकोज का जब हमारा मेटाबॉलिज्म होता है, तो देखो सबसे पहले अगर आप लोग समझो तो ग्लूकोज का सबसे पहला स्टेप क्या होता है, हमारा ग्लाइकोलिसिस होता है, है ना। I think आप लोगों ने बायोकेमिस्ट्री पढ़ रखी है। देखो जिन्होंने भी नहीं पढ़ी है तो इतना समझो कि हमारा यहाँ पे एक सेल्स के अंदर होती है मेटाबॉलिज्म प्रोसेस, जिसमें होता है क्या है, मेटाबॉलिज्म का होता है मतलब होता है सिंपली ब्रेक डाउन। देखो यहाँ पे जो है हमारा सिंथेसिस भी होता है मेटाबॉलिज्म, लेकिन मेनली हम लोग यहाँ पे कैटाबॉलिज्म की बात करें तो ब्रेक डाउन होता है, ठीक है। तो हमारा ब्रेक डाउन में होता क्या है, जो हमारा ग्लूकोज है, जो कि हमारा एक सिक्स कार्बन कंपाउंड होता है, कितना, सिक्स कार्बन का कंपाउंड होता है, ये हमारा सबसे पहले हमारी ग्लाइकोलिसिस साइकिल में जाता है, ठीक है। एक पाथवे होता है हमारा ग्लाइकोलिसिस, और उसमें हमारा ये ग्लूकोज सबसे पहले ब्रेक होता है हमारा पायरुवेट में, ठीक है। और जब हमारा ग्लूकोज पायरुवेट में ब्रेक होता है तो अब यहाँ पे देखो पायरुवेट हमारा हो जाता है तीन कार्बन कंपाउंड, यानी यहाँ पे छः से तीन में ब्रेक हो गया। लेकिन अभी देखो अभी हम लोग इसको और ज़्यादा ब्रेक करेंगे, यानी हम लोग को करना क्या है, इसको सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म में ब्रेक करना है। तो अब करेंगे क्या, अब इस तीन कार्बन को हम लोग को ब्रेक करना है सिंगल एक एक कार्बन की यूनिट में। तो अब ये कैसे होगा, ये यहाँ पे क्या होता है, अब यही पायरुवेट हमारा, ठीक है, यही पायरुवेट हमारा सबसे पहले हमारा कन्वर्ट हो जाता है एसिटाइल को एंजाइम ए में। और यहाँ पे हमारा देखो क्या होता है, जो हमारा एक ऑक्सीजन सॉरी एक कार्बन है, वो हमारा यहाँ पे जो है कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में अलग हो जाता है, ठीक है। तो देखो एक कार्बन डाइऑक्साइड हमारी यहाँ बन गई, और उसके बाद ये एसिटाइल कोएंजाइम में अब कितना बचा, देखो इस तीन में से एक निकल गया, तो अब बचा ये दो। अब होता क्या है, एट लास्ट में ये एसिटाइल कोएंजाइम हमारी जाती है क्रेब्स साइकिल के अंदर, ठीक है, हमारी क्रेब्स साइकिल के अंदर। और क्रेब्स साइकिल के अंदर होता क्या है, क्रेब्स साइकिल के अंदर हमारा जो ये दो एसिटाइल कोएंजाइम है, ये भी हमारा जो है हमें दो कार्बन कंपाउंड सॉरी दो सी ओ टू के फॉर्म में ब्रेक होते हुए देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके से देखो एट लास्ट में क्या होता है, जो हमारा छः कार्बन का ग्लूकोज था, ये हमारे जो है सिंगल सिंगल कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में ब्रेक हो जाता है। और ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है, अब ये हमारी बॉडी का होती है वेस्ट प्रोडक्ट। तो अब क्या होता है, ध्यान से सुनना। देखो यहाँ पे सिंपली हुआ क्या था, ऑक्सीजन को यहाँ पे लंग्स ने लिया, लंग्स ने ऑक्सीजन सप्लाई की ब्लड में और ब्लड ने सप्लाई की सेल्स में। देखो अगर इतना कुछ नहीं भी समझ में आया, ये सारी चीज़ें थोड़ा सा हम लोगों ने उनके लिए समझाई जिन्होंने बायोकेमिस्ट्री पढ़ ली थी, ताकि आप लोग को ज़्यादा अच्छे से रिकॉल हो सके। बाकी जिन्होंने नहीं पढ़ी है तो इतना हटाओ, बिल्कुल सिंपली समझो। लंग्स ने ऑक्सीजन ली, ऑक्सीजन और उसके बाद ब्लड को दी, ब्लड ने क्या किया, हमारे सेल्स को दिया, और सेल्स ने क्या किया, इस ऑक्सीजन को यूज़ किया मेटाबॉलिज्म रिएक्शन प्रोडक्ट में, ठीक है, मेटाबॉलिज्म की जो भी यहाँ पर रिएक्शन हो रही थी सेल के अंदर, और उसके प्रोडक्ट के थ्रू हमारा क्या बना, हमारा बना सी ओ टू। और इस सी ओ टू को क्या किया, अब इस सेल ने जो है इसी सी ओ टू को देखो यहाँ पे फिर से हमारे ब्लड को दिया, ब्लड ने हमारे लंग्स को दिया, और लंग्स ने हमारे यहाँ पे क्या हुआ, उसको यहाँ पे हमारे नोज के थ्रू बाहर निकाल दिया। तो यहाँ पे देखो ये होता है हमारा, देखो सबसे पहले ऑक्सीजन की यहाँ पे सप्लाई होती है और कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे इस तरीके से हमारा बाहर जाता है। तो देखो ये होती है हमारी रेस्पिरेशन की प्रोसेस। तो आप लोग यहाँ पे समझ रहे हो कि जो हम लोग सांस ले रहे हैं और छोड़ रहे हैं वो हमारा सिर्फ देखो वो हमारा सिर्फ इतना स्टेप होता है, जब तक हमारा लंग्स में जा रहा है सिर्फ उतना स्टेप होता है हमारा ब्रीथिंग। अब उसके बाद यहाँ पे देखो जब हमारा लंग्स जो है ब्लड में देता है, ब्लड सेल्स में देता है, तो ये सारी चीज़ें हमारी, ये भी हमारे रेस्पिरेशन का ही पार्ट है, ठीक है। और इसको हम लोग ब्रीथिंग नहीं बोलते हैं, ब्रीथिंग हमारा सिर्फ इतना होता है। अभी इसको हम लोग यहाँ पे डिटेल में देखेंगे, बाकी आई होप कि एक बेसिक आइडिया आप लोग समझ गए होंगे। Respiration is simply defined as process of exchange of gases between body tissues and external environment. देखो यहाँ पे रेस्पिरेशन क्या होती है, हमारा एक्सचेंज ऑफ गैसेज किसके बीच में, हमारा बॉडी टिश्यू के बीच में और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट। सो यहाँ पे देखो हम लोग क्या करते हैं, देखो ये जो हमारा एक्सटर्नल एनवायरनमेंट होता है तो बाहर से ही तो हम लोग यहाँ पे अपनी एयर को लेते हैं, जिसमें हमारा क्या होता है, मेनली हमारा ऑक्सीजन होता है, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या किया, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से हम लोगों ने एयर को ली और उसको बाद और उसके बाद हमारी एयर कहाँ गई, हमारे बॉडी टिश्यूज में ही तो गई। लंग्स भी हमारा टिश्यू है, ब्लड भी हमारा, उसके बाद सेल्स, तो ये सारे हमारे टिश्यू तो हैं। तो उसके बाद यहाँ पे क्या हुआ, देखो हमारा एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से हमारे बॉडी टिश्यू के बीच में क्या हुआ, हमारे एयर का एक्सचेंज हो रहा है, हमारे गैसेज का। कौन कौन सी गैसेज, देखो मेनली तो हमारा ऑक्सीजन है, लेकिन आप लोग को पता है कि इन्वायरमेंट में सबसे ज़्यादा क्या होता है, सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन भी होता है। तो हम लोग यहाँ पे सिर्फ ऑक्सीजन नहीं लेते हैं, बल्कि ऑक्सीजन के साथ हमारी और भी गैसेज होती हैं, इसीलिए हम लोग यहाँ पे इसको गैसेज लिखते हैं, समझ रहे हो ना। Cells of our body continuously use oxygen for the metabolic reaction in which energy is released from nutrients, molecules and ATP produces. देखो ये जो हमारी सेल्स है ये क्या करती है, हमारी ऑक्सीजन को यूज करती है, और उसके बाद यहाँ पे अभी हम लोगों ने देख ही लिया, now during these metabolic reaction C O two also release that must be excreted out from body. यानी यहाँ पे देखो जो ऑक्सीजन है उसकी सेल को ज़रूरत है किसके लिए, हमारे मेटाबॉलिक रिएक्शंस के लिए, और यहाँ पे इन मेटाबॉलिक रिएक्शंस के थ्रू बनता क्या है, सी ओ टू।
जो कि हमारी बॉडी के लिए एक वेस्ट प्रोडक्ट है, जिसको यहाँ से बॉडी से बाहर निकालना चाहिए। तो यहाँ पे देखो हमारी ऑक्सीजन की जो भी सप्लाई है, the supply of oxygen and excretion of CO2 occurs only through respiration and the system that performs respiration is called as respiratory system. So देखो काफ़ी सिंपल सी चीज़ है कि यहाँ पे हमारा जो भी ऑक्सीजन की सप्लाई होती है और CO2 का यहाँ पे एक्सक्रीशन होता है, तो वो यहाँ पे जो सिस्टम परफॉर्म करते हैं उसी को हम लोग यहाँ पे Respiratory System बोलते हैं। आई होप कि आप लोग यहाँ पे थोड़ा समझ गए होंगे। और यहाँ पे देखो अगर हम लोग अपने Respiratory System के एक बेसिक ओवरव्यू की बात करें तो यहाँ पे देखो हमारा यहाँ पे जो रेस्पिरेटरी पाथवे है, ठीक है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, वो हमारा स्टार्ट होता है हमारे नेजल कैविटी से, और मतलब कह सकते हो नोज से स्टार्ट होता है। और उसके बाद हमारे यहाँ पे देखो फारिंग्स आप लोग को यहाँ भी देखने को मिलता है और जीआईटी में भी देखने को मिला था, हम लोगों ने वहाँ डिस्कस किया था कि हमारा कॉमन पाथवे होता है। एंड फारिंग्स के जस्ट नीचे आप लोग को थोड़ा सा लारिंग्स देखने को मिलता है एंड उसके नीचे हमारी यहाँ पे आप लोग को ट्रैकिया देखने को मिलती है और उसके बाद हमारा यहाँ पे लंग्स आ जाता है और लंग्स के अंदर भी यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, तो अभी इसको हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा बाद में डिटेल में डिस्कस करेंगे। बाकी ये था हमारा यहाँ पे एक Respiratory System का बेसिक ओवरव्यू। अब हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा इसके अंदर की मैकेनिज्म को थोड़ा सा देखते हैं। तो बात करें हम लोग यहाँ पे अपने स्टेजेस ऑफ रेस्पिरेशन के बारे में, तो देखो यहाँ पे जैसा कि हम लोगों ने स्टार्टिंग में बोला कि ब्रीथिंग यहाँ पे हमारे रेस्पिरेशन का एक स्टेज है, ना कि हमारा रेस्पिरेशन है, समझ रहे हो। There are basically three stages of respiration. पहला हो गया ब्रीथिंग या फिर इसी को वेंटिलेशन के नाम से जानते हैं, एंड सेकेंड हो गया इंटरनल रेस्पिरेशन, एंड थर्ड हो गया हमारे यहाँ पे सेल्यूलर रेस्पिरेशन। तो अगर हम लोग ब्रीथिंग की बात करें तो यहाँ पे देखो क्या होता है, it is simply defined as the exchange of gases between environment and lungs. यहाँ पे ध्यान से समझना, देखो यहाँ पे तीन चीज़ें हैं, चार चीज़ें हैं। यहाँ पे एक हो गया हमारा देखो इन्वायरमेंट, ठीक है, इन्वायरमेंट हो गया, और, और उसके बाद देखो इन्वायरमेंट से हमारा एक हो गया लंग्स, ठीक है, और एक हो गया हमारा यहाँ पे फिर हमारा हो गया ब्लड, और फिर हमारा हो गया हमारे यहाँ पे सेल्स। सो यहाँ पे देखो बहुत ध्यान से समझना, जब हमारा जो है गैसेज का एक्सचेंज किसके बीच में, इन्वायरमेंट और लंग्स के बीच में होता है। यानी जब हम लोग यहाँ पे सांस लेते हैं, ब्रीथिंग जब हम लोग करते हैं तो क्या होता है, हम लोग इन्वायरमेंट से गैसेज को लेते हैं और वहाँ पे कहाँ जाती है, लंग्स के बीच में। यानी लंग्स और इन्वायरमेंट के बीच में गैसेज का एक्सचेंज हो रहा है, क्योंकि लंग्स को हम लोग ऑक्सीजन दे रहे हैं और लंग्स यहाँ पे क्या करेगा, सी ओ टू को देगा। तो ये होती है हमारी ब्रीथिंग। नाउ इंटरनल रेस्पिरेशन, अब हमारा सेकेंड स्टेज होता है इंटरनल रेस्पिरेशन। इसमें क्या होता है, it is defined as exchange of gases between lungs and blood. अब यहाँ पे देखो क्या है, जब हमारे लंग्स के पास ऑक्सीजन गई तो यहाँ पे क्या किया इसने, ऑक्सीजन को ब्लड को दिया और ब्लड ने इसको क्या दिया, सी ओ टू। देखो यहाँ पे जब ये दे रहा है तो ये इसको भी दे रहा है ना, तो यहाँ पे इसने ब्लड ने सी ओ टू दिया और लंग्स ने ओ टू दिया, ठीक है, ऑक्सीजन दिया। तो यहाँ पे देखो गैसेज का एक्सचेंज हो रहा है, है ना। सो यहाँ पे जो लंग्स और ब्लड के बीच में जो एक्सचेंज होता है इसको हम लोग बोलते हैं इंटरनल रेस्पिरेशन। अब उसके बाद आता है हमारा थर्ड स्टेज जो कि होता है सेल्यूलर रेस्पिरेशन। इसमें क्या होता है, It is simply defined as exchange of gases between blood and body tissues, यानी बॉडी टिश्यूज मतलब क्या, सिंपली सेल्स। तो अब हमारा जो ब्लड है, अब ये क्या करेगा, ये हमारा ऑक्सीजन देगा हमारे सेल को, और सेल हमारा यहाँ पे वापस में क्या देगा इसको, सी ओ टू, ठीक है। तो अब ये जो एक्सचेंज हो रहा है ये हमारा हो जाता है सेल्यूलर रेस्पिरेशन। तो देखो इस तरीके से होती है हमारी तीन स्टेज हमारे रेस्पिरेशन के अंदर। I hope कि आप लोग समझ गए होंगे। और बात करें हम लोग यहाँ पे अपने टाइप्स ऑफ रेस्पिरेशन की, तो देखो रेस्पिरेशन हमारे दो टाइप के हो सकते हैं, पहला हो गया एरोबिक, दूसरा हो गया एनाएरोबिक। एरोबिक का मतलब यहाँ पे देखो सिंपल है, it occurs in the presence of oxygen, यानी यहाँ पे देखो मोस्टली तो हमारी जितनी भी रेस्पिरेशन है वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ही होती है, है ना। अ, देखो यहाँ पे क्या होता है, जो भी हमारा ऑक्सीजन है, ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे जब रेस्पिरेशन करते हैं तो क्या होता है, ऑक्सीजन यहाँ पे एटलीस्ट एट लास्ट में हमारी सेल कंज्यूम करती है और एनर्जी प्रोड्यूस करती है। देखो मेटाबॉलिज्म के थ्रू हमारी एनर्जी का प्रोडक्शन होता है। बायोकेमिस्ट्री पढ़ा है तो पता होगा, नहीं पता है तो जान लो, बता तो रहे हैं ना, सिंपली प्रोड्यूस एनर्जी का प्रोडक्शन होता है। तो देखो यहाँ पे, अ, एरोबिक रेस्पिरेशन में हमारी ऑक्सीजन यूज होती है, और एनो-, एनारोबिक में क्या है, देखो सिंपल है कि इसका नाम है एनारोबिक। तो यहाँ पे क्या होता है कि हमारा ये ऑक्सीजन की एब्सेंस में होती है। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे कुछ अगर मेजर डिफरेंस की बात करें तो जो एरोबिक रेस्पिरेशन है उसमें हमारा जो है सी ओ टू ज़रूर रिलीज होगा, ठीक है, और यहाँ पे वाटर भी रिलीज होगा। लेकिन यहाँ पे हमारा कोई ज़रूरी नहीं है, हो सकता है सी ओ टू रिलीज हो, हो सकता है ना हो। This process produces much more energy, यानी यहाँ पे एरोबिक रेस्पिरेशन में एनर्जी बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होती है, जबकि एनारोबिक में यहाँ पे बहुत लेस प्रोड्यूस होती है। अब यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग बायोकेमिस्ट्री में फिर से थोड़ा सा एंट्री करते हैं। अ, देखो यहाँ पे जो हमारी ग्लाइकोलिसिस पाथवे थी, ग्लाइकोलिसिस पाथवे था, उसमें हमारा क्या हो रहा था, अगर आप लोगों को याद हो तो हमारा जो ग्लूकोज है, देखो जिनको नहीं याद है तो उन लोग समझो ना कि हमारा क्या होता है ग्लाइकोलिसिस में हमारा ग्लूकोज यहाँ पे कन्वर्ट होता है पायरुवेट में, ठीक है, पायरुवेट में। देखो जब ग्लूकोज हमारा पायरुवेट में कन्वर्ट होता है तो ये प्रोसेस होती है हमारी एरोबिक रेस्पिरेशन, यानी यहाँ पे हमारा ऑक्सीजन का यूज होता है। और यहाँ पे जब ऑक्सीजन का यूज होता है तो हमारा बहुत सारा एनर्जी प्रोड्यूस होता है, ठीक है, कुछ हमारे एटीपी के फॉर्म में, कुछ हमारे एनएडीएच के फॉर्म में। लेकिन यहाँ पे देखो कभी-कभी क्या होता है कि हमारी बॉडी को यहाँ पे भैया ऑक्सीजन मिल नहीं पाती है। कब नहीं मिल पाती है? देखो कभी-कभी क्या है कि आप लोग बहुत एक्सट्रीम रनिंग कर रहे हो, मान लो आप लोग दौड़े जा रहे हो, दौड़े जा रहे हो, अब क्या है कि बॉडी को वहाँ पे ऑक्सीजन की सप्लाई जो है कम हो गई है, या फिर जो ऑक्सीजन उसको मिल रही है वो उसको पूरी तरीके से जो है उसकी सप्लाई मतलब सफिशिएंट नहीं मिल पा रही है, तो अब क्या हुआ, ऑक्सीजन की कमी पड़ गई। या फिर इसका बहुत कॉमन एग्जाम्पल अगर बोलें तो जिम में कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग जो है, जैसे जो भी लोग जिम वगैरह करते हैं उनको पता होगा कि कभी-कभी वो लोग जो है एक्सेस ट्रेनिंग करने लग जाते हैं, ठीक है, हैवी कुछ ज़्यादा ही सेट मारने लग गए, बारह-बारह की बजाय बीस-बीस के सेट मारे जा रहे हैं। तो वहाँ पर देखो कभी होता क्या है कि वहाँ पे आप लोग के पास ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। अच्छा, यहाँ पे देखो जब ऑक्सीजन की कमी हो गई तो यहाँ पे हमारी रेस्पिरेशन तो यहाँ पे रुक जानी चाहिए, लेकिन यहाँ पे रुकती नहीं है, क्योंकि तब हमारी बॉडी में स्टार्ट हो जाती है अनाएरोबिक रेस्पिरेशन। देखो अगर हमारी रेस्पिरेशन रुक गई तो आप लोग तुरंत यहाँ पे क्या होगा, बेहोश हो जाओगे, या फिर अगर हमेशा के लिए रुक गई तो आप लोग को पता ही है क्या होगा। लेकिन यहाँ पे देखो भले ऑक्सीजन बॉडी को ना मिले, लेकिन तब भी हमारी बॉडी के अंदर एक एनारोबिक रेस्पिरेशन की प्रोसेस होती है, यानी कैपेसिटी होती है। तो यहाँ पे देखो क्या होता है, जब आप लोग देखो बहुत कॉमन प्रैक्टिकल एग्जाम्पल है, अभी आप लोग समझोगे। जैसे आप लोग जब जिम वगैरह करते हो या फिर बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम रनिंग करते हो, तो जब आप लोग दौड़ते हो तब तो आप लोग को उतना फील नहीं होता है। आप लोग जैसे मान लो दौड़ रहे हो अपनी कैपेसिटी से बहुत ज़्यादा ही दौड़ गए, ठीक है, उस टाइम दौड़ते समय फील नहीं होगा। या फिर जिम कर रहे हो तो जब हैवी सेट उठा रहे हो तो उठा रहे हो तो उठाते समय फील नहीं होगा। जैसे अगर जितनी आपकी कैपेसिटी नहीं है उससे ज़्यादा ही उठा रहे हो फिर भी उस टाइम फील नहीं होगा। लेकिन थोड़ी देर बाद क्या होता है, थोड़ी देर बाद आप लोग को पता है क्या होता है, जैसे ही आप लोग घर आते हो तो फिर यहाँ पे एक्सट्रीम पेन होने लग जाता है मसल्स वगैरह में, या फिर अगर दौड़ते हो तो आप लोग के पैर में एक्सट्रीम पेन होने लग जाता है, फिर दो तीन दिन तक उठ नहीं पाते हो। तो होता क्या है, ध्यान से सुनना, जब आप लोग इतना एक्सट्रीम वाला जो है एक्सरसाइज और रनिंग वगैरह करते हो तो हमारा चालू हो जाता है एनारोबिक रेस्पिरेशन। अब जब एनारोबिक रेस्पिरेशन है तो यहाँ पे क्या होता है, हमारा जो पायरुवेट है ये हमारा फर्दर कन्वर्ट हो जाता है लैक्टेट में। अब देखो ये जो एनारोबिक रेस्पिरेशन है, एनर्जी तो हमारी यहाँ भी प्रोड्यूस हो जाती है, और इसी एनर्जी की वजह से जब आप लोग यहाँ पे कर रहे होते हो, जैसे जब आप लोग दौड़ रहे हो या फिर जब आप लोग एक्सट्रीम एक्सरसाइज करे जा रहे हो, तब तो आप लोग को पता नहीं चलता क्योंकि यहाँ से आप लोग को एटीपी मिल जाती है। लेकिन यहाँ पे होता क्या है, देखो जब एनारोबिक रेस्पिरेशन है तो हमारा प्रोडक्ट क्या बनता है, लैक्टेट। लैक्टेट को हम लोग लैक्टिक एसिड भी बोल सकते हैं। अब ये लैक्टिक एसिड होता क्या है, देखो जैसे ये हमारी मसल्स हो गई, चाहे हाथ की चाहे पैर की। अब ये लैक्टिक एसिड ना यहाँ पे आके थोड़ा सा कह सकते हो जम जाता है, समझ रहे हो। और जब ये जम जाएगा यहाँ पे तो होगा क्या, जो हमारा ब्लड फ्लो है, देखो पूरी तरीके से भी नहीं जमता है वरना तो ब्लड फ्लो एकदम रुक जाएगा। देखो थोड़ा सा जम जाता है, इसकी वजह से जो हमारा ब्लड फ्लो है वो यहाँ पे क्या होता है, थोड़ा सा रिड्यूस हो जाता है, थोड़ा सा कम हो जाता है इस एरिया में। और होता क्या है, इसकी वजह से हमें जो है यहाँ पे एक्सट्रीम पेन देखने को मिल जाता है। अच्छा, तो यहाँ पे ऐसा तो है नहीं यार कि ये पेन हमेशा परमानेंट के लिए होता है, है ना, दो तीन दिन में सही भी हो जाता है या फिर एक दिन में सही हो जाता है। देखो ये जो लैक्टिक एसिड है ना, ये हमारा जो है आप कह सकते हो ब्रेकेबल कंपाउंड होता है, ठीक है, ब्रेकेबल क्रिस्टल्स होते हैं, जो कि ऐसा नहीं है थोड़ी देर के लिए जमते हैं फिर ब्रेक भी हो जाते हैं। तो यहाँ पे देखो कुछ इस तरीके से होता है हमारे यहाँ पे एनारोबिक रेस्पिरेशन, यानी जब आप लोग को ऑक्सीजन नहीं मिलती है तब भी हमारी बॉडी में रेस्पिरेशन की प्रोसेस चल सकती है। लेकिन यहाँ पे देखो जो हमारा पायरुवेट से जब लैक्टेट में कन्वर्ट होता है तो हमारी एनर्जी कम प्रोड्यूस होती है। जब ग्लूकोज यहाँ पे पायरुवेट में कन्वर्ट होता है तो एनर्जी ज़्यादा होती है, जबकि पायरुवेट लैक्टेट में होता है तो कम होती है। क्यों? यहाँ पे हमारा जो है जब ग्लूकोज से पायरुवेट बनता है तो हमारा एन ए डी एच भी बनता है, लेकिन यही पायरुवेट जब लैक्टेट में कन्वर्ट होता है तो ये जो हमारे एन ए डी एच बन रहे थे ना, ये हमारे इसके अंदर कंज्यूम हो जाते हैं, यानी यहाँ पे हमें जो है ज़्यादा ए टी पी देखने को नहीं मिलती है, हमारी मैक्सिमम शायद सिर्फ दो ही ए टी पी देखने को मिलती है। तो इतनी ज़्यादा एनर्जी भी नहीं प्रोड्यूस होती है, लेकिन हो जाती है, यानी काम भर की हो जाती है। अब देखो जिनको ये कुछ समझ ही नहीं आया तो आप लोग सिंपली समझ लो, एरोबिक मतलब ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जो रेस्पिरेशन हो और एनारोबिक मतलब जो ऑक्सीजन की एब्सेंस में हो। तो बात करें हम लोग यहाँ पे अपने ऑर्गन्स ऑफ Respiratory System के बारे में, तो यहाँ पे देखो जो हमारा Respiratory System है तो उसके अंदर आप लोग को कुछ बहुत सारे मतलब ऑर्गन्स नहीं, हम लोग पार्ट्स बोल सकते हैं, क्योंकि सारे तो ऑर्गन्स नहीं होते हैं। लाइक हमारा नोज हो गया, फिर फारिंग्स, लारिंग्स, ट्रैकिया, ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल्स, एल्वियोली, लंग्स। अब लंग्स के बारे में हम लोग काफ़ी डिटेल में बात करेंगे क्योंकि आपके सिलेबस में भी जो है डिटेल्ड एनाटॉमी ऑफ लंग्स दे रखी है। बाकी इन सब के बारे में थोड़ा सा एक बेसिक ओवरव्यू देख लेते हैं। जैसे कि सबसे पहले अगर हम लोग बात करें अपने नोज के बारे में, तो यहाँ पे देखो हमारा जो रेस्पिरेटरी पाथवे है वो हमारा बेगिन यानी कि शुरू ही नोज से होता है, नाक से ही शुरू होता है। सबसे पहले सांस हम लोग लेते तो नाक के थ्रू ही हैं। Cavity of nose is also known as nasal cavity, यानी कि कैविटी जो हमारी नोज की कैविटी है उसको नेजल कैविटी, काफ़ी सिंपल है। Nasal cavity is divided into, अब देखो नोज हमारा राइट और लेफ्ट में डिवाइड होता है, काफ़ी चीज़ सिंपल सी चीज़ है। और यहाँ पे देखो जिससे डिवाइड होता है उसको हम लोग बोलते हैं नेजल सेप्टम। और नोज के अंदर हमारे कुछ स्मॉल हेयर्स देखने को मिलते हैं जो कि क्या करते हैं हमारी, देखो जब भी हम लोग सांस लेते हैं तो ऐसा तो है नहीं कि हमारा जो बहुत प्योर हवा बह रही है हमारे इन्वायरमेंट में, आजकल तो बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड है, तो उसमें बहुत सारे डस्ट पार्टिकल हैं, तो उन डस्ट पार्टिकल को सबसे पहले फिल्टर करने का काम हमारा यहाँ पे हमारे नोज के हेयर्स ही कर देते हैं। देखो उसके बाद भी हमारी बॉडी में बहुत सारे फिल्ट्रेशन मैकेनिज्म लगी होती है जिसकी वजह से हमें जो एयर एट लास्ट में मिलती है हमारी सेल्स को वो काफ़ी प्योर होती है, वो इम्प्योर नहीं होनी चाहिए, होती भी नहीं है, टेंशन लेने की बात नहीं है। The anterior portion of nasal chamber is known as nasal vestibule. अब नेजल वेस्टिब्यूल आप लोग को यहाँ पे दिख रहा होगा, जो हमारी नोज का इनर वाला पार्ट होता है, सिंपल है, जैसे माउथ में भी हम लोगों ने देखा था वेस्टिब्यूल, आप लोग को याद हो तो। फंक्शंस की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो देखो काफ़ी सिंपल है, हमारे एयर को एंट्री करता है, ठीक है, उसके बाद हमारे एयर को फिल्टर करता है, क्लीन करता है, और स्मेल की सेंस हम लोग सांस जो भी स्मेल वगैरह होती है नोज से ही करते हैं। और उसके बाद हमारा देखो ये एयर कंडीशनर की तरह भी काम करता है। देखो जो हमारा नोज होता है ना, तो हमारे नोज नेजल कैविटी में आप लोग को जो है तीन पार्ट देखने को मिलते हैं। तो होता क्या है, जो ये हवा होती है ना, देखो थोड़ा सा ये जो जैसे हम लोग जब यहाँ पे हवा लेते हैं, ठीक है, एयर को हम लोगों ने जब लिया, इनहेल किया, तो ये एयर ना थोड़ा सा इस तरीके से कह सकते हो कि जिगजैग पाथवे से होते हुए हमारे लंग्स तक जाती है। और देखो जब ये जिगजैग पाथवे में जाती है तो होता क्या है, यहाँ पे ये जो हवा है हमारी, ये थोड़ा सा कह सकते हो कि ठंडी हो जाती है। अच्छा, ठंडी करने की क्या ज़रूरत है?
देखो जब बहुत एक्सट्रीम गर्मी होती है तो होता क्या है कि बहुत एनवायरनमेंट की हवा बहुत गर्म होती है, और उतनी गर्म हवा अगर हम लोगों ने डायरेक्ट अपने लंग्स में दी तो हमारे लंग्स को यहाँ पे डैमेज हो सकता है, ठीक है, उसको यहाँ पे चोट लग सकती है। तो ज़्यादा गर्म हवा वगैरह हमारे बॉडी के अंदर डायरेक्टली ना पहुँचे, उस चीज़ को भी मैनेज करने का काम हमारा नोज़ करता है। और अगर हवा बहुत ज़्यादा ठंडी हो तो उसको यहाँ पे थोड़ा सा गर्म भी ये कर देता है इसी तरीके से। देखो थोड़ा आप लोग समझ रहे होगे, मतलब एक बैलेंस हवा हमारे लंग्स तक पहुँचाने का काम भी हमारा नोज ही करता है। एंड बात करें हम लोग यहाँ पे अपने फारिंग्स के बारे में, तो देखो इसके बारे में हम लोगों ने अपने जीआईटी में भी देखा था। It is the common pathway for respiratory tract and gastrointestinal tract. और उसके बाद हमारे यहाँ पे देखो ये बारह सेंटीमीटर लॉन्ग होता है, कॉमन पाथवे होता है, यानी रेस्पिरेटरी में भी होता है, जीआईटी में भी होता है। और यहाँ पे देखो ये तीन पार्ट में डिवाइड होता है, नेजोफेरिंग्स जो हमारा नोज के पास है, ओरोफेरिंग्स जो ओरल कैविटी के पास है, लारिंगोफेरिंग्स जो कि हमारा लारिंग्स के पास है, स्क्रीन पे आप लोगों को दिख रहा होगा। और फंक्शंस की बात करें तो it helps in the movement of food to oesophagus. देखो ईसोफेगस जो कि देखो जो हमारा फारिंग्स है वो यहाँ पे इंश्योर करता है कि जो हमारा फूड है वो हमारे ईसोफेगस में ही जाए। देखो यहाँ पे ध्यान से समझना, देखो ये हो गया हमारा फारिंग्स, और देखो यही फारिंग्स हमारा इधर जाके हमारे ईसोफेगस में भी ओपन होता है और इधर जाके हमारा ये ट्रैकिया में भी ओपन होता है, ठीक है, इस तरीके से होता है हमारा कुछ, ऐसे समझ सकते हो, बिल्कुल ऐसा ही नहीं होता है। तो ये जो खाना हम लोग खाते हैं ना, तो ये खाना हमारा इस ईसोफेगस में ही जाए, इसको इंश्योर करने का काम भी हमारा जो है हमारा फारिंग्स करता है। बेसिकली यहाँ पे करता तो एपिग्लॉटिस है, अभी उसको भी देख रहे हैं, वैसे देखा भी था हम लोगों ने यहाँ दो तो। Lymphoid tissues present in pharynx acts as a first line defence against foreign pathogens. यहाँ पे देखो जो हमारा फारिंग्स है उसके अंदर हमारे कुछ होते हैं लिम्फॉइड टिश्यू, ठीक है, और ये क्या करते हैं, जैसे जो भी हम लोग यहाँ पे हवा लेते हैं या फिर जो भी खाना भी खाते हैं तो उसके अंदर जो फॉरेन पार्टिकल्स यानी कि जो भी पैथोजेंस मतलब बैक्टीरिया वगैरह होते हैं उनको यहाँ पे किल करने का फर्स्ट लाइन डिफेंस, मतलब कि सबसे पहले यहाँ पे उनके अगेंस्ट में फाइट करने का काम हमारा फारिंग्स करता है। फर्स्ट लाइन डिफेंस मतलब समझ रहे हो ना, जैसे कि सबसे पहले यहाँ पे अटैक करता है ये, उसके बाद जो बच जाते हैं तो उनके लिए बाकी सारी चीज़ें होती हैं। And it is the pathway for air, food, liquid, यानी सबके लिए पाथवे हमारा यही होता है। और बात करें हम लोग यहाँ पे लारिंग्स के बारे में, तो यहाँ पे देखो जो हमारा Respiratory System है तो उसके अंदर आप लोग को एक स्पेशल लारिंग्स देखने को मिलता है। ये हमारा फारिंग्स के जस्ट नीचे आप लोग को लारिंग्स देखने को मिलता है, ठीक है। और ये लारिंग्स क्या होता है बेसिकली, देखो लारिंग्स होता है हमारे यहाँ पे साउंड बॉक्स, इसको हम लोग साउंड बॉक्स के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि कहीं ये क्या करता है, ये जो भी हम लोग बोल रहे हैं ना, ये हमारी जो आवाज़ है उसको प्रोड्यूस करने का काम हमारा लारिंग्स ही करता है। It lies between pharynx and trachea, यानी फारिंग्स और ट्रैकिया के बीच में होता है। It is made up of following cartilages. देखो ये बहुत सारे कार्टिलेज से मिलकर बना होता है, लाइक थायराइड, फिर क्रेकॉइड और उसके बाद हमारा पे एल्टिनॉइड। तो इन तीन तरह के कार्टिलेज, कार्टिलेज हमारे क्या होते हैं, देखो कार्टिलेज हमारे थोड़ा सा आप कह सकते हो कि एक टाइप की मसल्स ही होती है, लेकिन काफ़ी मतलब इसको हम लोग सॉफ्ट बोन भी बोल सकते हैं, ठीक है। और अच्छा, यहाँ पे देखो क्या होता है, जैसे ये ये हमारा रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, ठीक है, ये, और देखो ये हमारा ट्रैक, ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा हो गया फारिंग्स, ठीक है। फारिंग्स के जस्ट नीचे हमारा होता है लारिंग्स, और लारिंग्स के नीचे से हमारा क्या स्टार्ट हो जाता है, लारिंग्स के नीचे से हमारा स्टार्ट हो जाता है हमारा ट्रैकिया। तो यहाँ पे देखो ये जो लारिंग्स है ये हमारे इस फारिंग्स और ट्रैकिया के बीच में देखने को मिलता है। It contains epiglottis that makes sure the that food must be enter into oesophagus instead of trachea. देखो यहाँ पे बहुत ध्यान से सुनना। देखो जैसा कि हम लोगों ने यहाँ पे देखा कि ये जो हमारा ये फारिंग्स है ये हमारा यहाँ पे ईसोफेगस यानी कि हमारे फूड पाइप में भी इंटर ओपन होता है और हमारे विंड पाइप यानी कि ट्रैकिया। देखो ट्रैकिया को हम लोग यहाँ पे विंड पाइप बोलते हैं, विंड पाइप, और यहाँ पे ईसोफेगस को हम लोग बोलते हैं फूड पाइप। तो ये जो हमारा ये जो हमारा फारिंग्स है, अब ये दोनों में ओपन हो रहा है। अब देखो जैसे हम लोग खाना खा रहे हैं तो खाना यार ऐसा भी तो हो सकता है ना कि हमारा इस ईसोफेगस में जाने के बजाय हमारा इस ट्रैकिया के अंदर चला जाए, और अगर ट्रैकिया के अंदर चला गया तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। सो यहाँ पे होता क्या है, देखो इसको थोड़ा सा ऐसे समझना कि ये ये देखो ये हमारा कुछ इस तरीके से हो गया। देखो ये जो हमारा फारिंग्स, सॉरी ये जो हमारा ट्रैकिया है ना, सॉरी ये लारिंग्स है, तो लारिंग्स के पास आप लोग को देखने को मिलता है हमारा एक एपिग्लॉटिस। देखो सॉरी ये गलत हो गया, रुको रुको एक मिनट, अरे एक मिनट बस। देखो ये हमारा कुछ इस तरीके का होता है हमारा एपिग्लॉटिस का ढक्कन, ठीक है, इसको मान लो एपिग्लॉटिस। अब करता क्या है, देखो वैसे तो ये हमारा ऐसे ओपन रहता है और जो भी हमारा हम लोग हवा लेते हैं तो वो हमारी यहाँ से आती है, सिंपली चली जाती है। अब होता क्या है, जैसे जब हम लोग खाना खाते हैं ना, जैसे हम लोगों ने जब फूड इंटर किया तो फूड जब इंटर होता है तो ये होता क्या है, ये जो हमारा एपिग्लॉटिस है, यहाँ से देखना, ये हमारा जो है कुछ इस तरीके से, देखो ये जो एपिग्लॉटिस जो इस तरीके से था, अब ये होता क्या है, ये हमारा कुछ इस तरीके से यहाँ पे आके बंद हो जाता है। यानी यहाँ पे देखो अब क्या हुआ, अब ये जो हम लोगों ने फूड खाया, देखो पहले अगर हम लोगों ने फूड खाया था तो ये हमारा देखो इस तरीके से यहाँ भी जा सकता था, लेकिन एपिग्लॉटिस क्या हुआ, इसके पास बंद हो गया, तो हमारा जो फूड हम लोग खाते हैं वो डायरेक्टली हमारा जो है इसके अंदर चला जाता है। तो इस तरीके से हमारा एपिग्लॉटिस काम करता है। और यहाँ पे देखो कभी-कभी होता क्या है, कभी-कभी ऐसा होता है कि जो एपिग्लॉटिस है, देखो इस एपिग्लॉटिस का कंट्रोल होता है हमारे सी एन एस के पास। अब देखो कभी-कभी क्या होता है ना कि हम लोग कुछ चीज़ों में बिजी हो जाते हैं, जैसे खाते खाते हम लोग कुछ सोचने लग जाते हैं, या फिर हमारा जो दिमाग है वो कहीं और चल रहा होता है। और जब हमारा दिमाग कहीं और चल रहा होता है तो ये जो खा ये जो हमारा ट्रैकिया है, देखो इसको कंट्रोल तो हमारा ब्रेन ही कर रहा है, सी एन एस कर रहा है। अब अगर हमारा दिमाग कहीं और बिजी हो गया तो इसको कंट्रोल कौन करेगा, इसको कंट्रोल नहीं कर पाएगा। और होगा क्या, अब होगा क्या कि अगर मान लो ये यहाँ पे बंद ही नहीं हुआ तो हमारा जो फूड है, अब वो कभी-कभी क्या होता है कि गलती से हमारे विंड पाइप यानी कि ट्रैकिया में चला जाता है। और जब भी हमारा फूड ट्रैकिया के अंदर जाता है तो हमारे साथ क्या होता है, हमें आनी शुरू हो जाती है हिचकी।
और ये जो हिचकी है ये हमें तब तक आती है जब तक इस विंड पाइप से, यानी ये जो ट्रैकिया है, जब तक इससे हमारा जो भी फूड इसके अंदर गया था वो जब तक पूरा बाहर नहीं हो जाता तब तक हमें हिचकी आती ही रहती है। यानी कि देखो यहाँ पे जो हिचकी है वो हमें क्यों आती है, क्योंकि जो हमारा खाना है वो हमारा कभी कभी जो है हमारे ईसोफेगस में इंटर करने के बजाय हमारे ट्रैकिया में इंटर कर जाता है। और यहाँ पे कई लोगों को क्या लगता है कि हिचके के हिचकी वगैरह आ रही है तो आप लोगों को याद कर रहा है, तो ऐसा कुछ तो शायद नहीं होता है, पता नहीं हो भी सकता है। तो I hope कि आप लोग समझ रहे होगे यार, काफ़ी इजी इजी से कॉन्सेप्ट हैं। अगर हम लोग अपने फंक्शंस ऑफ लारिंग्स की बात करें तो लारिंग्स प्रोड्यूसेस साउंड, यहाँ पे देखो साउंड का प्रोडक्शन करता है। एंड हो सकता है आप लोग को मेरी साउंड थोड़ी सी लो चल रही हो क्योंकि यहाँ पे देखो काफ़ी लेट नाइट है एंड पता नहीं क्यों लेट नाइट हो ही जा रही है, यहाँ पे लिखते लिखते टाइम ही नहीं बचता है, तो घर में सब लोग सो रहे हैं तो इतना चिल्ला नहीं सकते हम लोग, तो आप लोग थोड़ा सा वॉइस स्लो, थोड़ा सा फास्ट कर लेना, ठीक है। हाँ, तो लारिंग्स यहाँ पे साउंड को प्रोड्यूस करता है, hence also known as sound box, इसीलिए हम लोग उसको साउंड बॉक्स के नाम से भी जानते हैं। लारिंग्स डोंट प्ले, अच्छा यहाँ पे देखो ये रेस्पिरेशन में कोई रोल प्ले नहीं करता है, लेकिन यहाँ पे एक पाथवे की तरह काम करता है। देखो वैसे ये रेस्पिरेशन यानी कि सांस लेने और छोड़ने में इसका कोई काम नहीं है, लेकिन एक पाथवे होता है, यानी हमारा जो एयर है वो हमारा लारिंग्स के थ्रू होते हुए ही हमारा यहाँ पे देखो ये हमारा लारिंग्स के थ्रू होते हुए सबसे फिर हमारा कहाँ जाते हैं, ट्रैकिया के अंदर। तो हाँ, एपिग्लॉटिस प्रिवेंट्स, और जो एपिग्लॉटिस होता है वो हमारा क्या है, फूड को हमारे प्रिवेंट करता है ट्रैकिया में एंटर करने से। अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं अपने ट्रैकिया के बारे में। Trachea, it is a cylindrical tube like structure which is 12 centimetre long and 2.5 centimetre. देखो ये जो हमारी ट्रैकिया है ये हमारी एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होती है, 12 सेंटीमीटर लंबी होती है, और ये जो डायमीटर आप लोग को दिख रहा है ये हमारा कितना होता है, 2.5 centimetre. It begins at lower end of pharynx, तो फारिंग्स के लोअर एंड से हमारा जो है ये शुरू होता है, और उसके बाद it is made up of 16 to 12 20 C shaped incomplete rings. देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखो ये जो ट्रैकिया है ना, ये आप लोग को कुछ कुछ इस तरीके से दिख रहा है ना, देखो ये ट्रैकिया हमारा जो है कुछ इस तरीके से होता है, इस तरीके से, ठीक है। ये तो यहाँ पे देखो होता क्या है, ये जो रिंग है ना ये हमारी थोड़ा सा अगर हम लोग उसको सीधा करके देखेंगे तो ये हमारी सी शेप की होती है। अच्छा सी शेप की होने की वजह से होता क्या है, ये देखो ये पूरा रिंग नहीं होती है, मतलब इस तरीके से नहीं होती है, बल्कि हमारी सी शेप की होती है, यानी आगे से तो ये हमारी पूरी होती है लेकिन पीछे जाके ये पूरी नहीं होती है, इसीलिए हम लोग उसको सी शेप बोल देते हैं। यानी ये एक हमारा एक इनकम्प्लीट रिंग्स होती हैं, कितनी, लगभग 16 से लेके 20 तक वेरी करती रहती हैं। It is made up of hyaline cartilage, और ये हमारा जो है हायालिन कार्टिलेज से मिलकर बना होता है। फंक्शंस की बात करें तो जो है हमारा देखो ये हमारे एयर को एक क्लियर पाथवे प्रोवाइड करता है to enter and exit from lungs. देखो अब ये जो ट्रैकिया है, अब यही हमारा आगे जाके हमारे दोनों लंग्स में ओपन होता है। तो जो हमारा लंग्स से एयर आती है वो हमारे इस ट्रैकिया के थ्रू ही तो जाएगी। तो ट्रैकिया क्या करता है, उसको एक हमारा एक क्लियर पाथवे प्रोवाइड करता है। अब इस ट्रैकिया में भी हमारे कुछ स्मॉल हेयर्स प्रेजेंट होते हैं जो कि क्या करते हैं, हमारी जो भी डस्ट पार्टिकल्स होते हैं और जो भी अदर इम्प्योरिटीज होती हैं हमारे एयर में, जो हम लोग इनहेल, इनहेल मतलब जो हम लोग हवा लेते हैं, ठीक है, सांस लेने को मतलब बोलते हैं इनहेलेशन, और सांस छोड़ने को क्या बोलते हैं, एक्सहेलेशन, ठीक है, या फिर उसी को एक्स एक्सपायरेशन भी बोलते हैं, और इनहेलेशन को हम लोग इंस्पायरेशन भी बोलते हैं। अभी हम लोग उसके बारे में भी बात करेंगे, क्यों टेंशन ले रहे हो। ब्रोंकाई, सो अब ये ब्रोंकाई क्या चीज़ है? The trachea ends up by dividing into two bronchi, और इसी को हम लोग यहाँ पे ब्रोंकस भी बोल सकते हैं, named right and left bronchi. So यहाँ पे देखो ये जो हमारा ट्रैकिया है ना, अब ये क्या होता है, ये आगे चल के हमारा जो है दो पाइप में डिवाइड हो जाता है। एक हमारा चला जाता है राइट में, एक हमारा चला जाता है लेफ्ट में। और जब ये ट्रैकिया हमारा इन दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है तो हम लोग इसको एक नया नाम दे देते हैं, जो कि हमारा क्या हो जाता है, हमारा ब्रोंकाई हो जाता है। काफ़ी सिंपल है, ठीक है। ब्रोंकाई क्या है, कुछ नहीं, हमारा ट्रैकिया ही है, ये दो पार्ट में डिवाइड हो गया तो हम लोगों ने इसको अलग नाम दे दिया, बस। अब उसके बाद हम लोग बात करें तो they further passage into the corresponding lungs, यानी कि यहाँ पे देखो ये जो राइट वाला ट्रैकिया है ये हमारा राइट वाले लंग्स में चला जाता है इस तरीके से, और जो लेफ्ट वाला है वो हमारे लेफ्ट वाले लंग्स में। तो इस तरीके से काफ़ी सिंपल है। The right bronchus is shorter and wider than left. देखो ये जो राइट वाला ब्रोंकस है ये हमारा थोड़ा सा शॉर्ट होता है और चौड़ा होता है अगर हम लोग यहाँ पे लेफ्ट से कंपेयर करें। और फंक्शंस की बात करें तो ये हमारा जो है it connects wind pipe with lungs. Wind pipe क्या होती है? विंड पाइप हमारा ट्रैकिया, तो ट्रैकिया को लंग्स से कनेक्ट करने का काम कौन कर रहा है? हमारा ये ब्रोंकस ही तो कर रहे हैं, ब्रोंकाई कर रहे हैं। ब्रोंकाई ब्रोंकस कुछ भी बोलो सेम होता है। It allows air to pass into lungs, और उसके बाद हमारा एयर का पासवे लंग्स के थ्रू, इन्हीं के थ्रू होता है। तो काफ़ी सिंपल सिंपल सी चीज़ें हैं। और हाँ, अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं अपने ब्रोंकियोल्स के बारे में। अब ये ब्रोंकियोल्स क्या चीज़ है? सो, यहाँ पर देखो ये जो ब्रोंकियोल्स है, अब ये क्या है, देखो ध्यान से समझना। देखो ये था हमारे यहाँ पे सिंपल सा ट्रैकिया, ठीक है। अब ये जो ट्रैकिया है, जब ये हमारा दो पार्ट में डिवाइड हो गया, ठीक है, तो हम लोगों ने इसको क्या बोला, हमारा हम लोगों ने इसको बोल दिया ब्रोंकाई, ब्रोंकाई। अब ये जो ब्रोंकाई है, अब ये भी अगर फर्दर जो है और सब पार्ट्स में डिवाइड हो जाए, यानी और छोटे छोटे पाइप में डिवाइड हो जाए, देखो ये कुछ इस तरीके से, और ये हमारा लंग्स के अंदर होते हैं, ये हमारा, तो यहाँ पे इस चीज़ को हम लोग बोल देते हैं अपने ब्रोंकियोल्स।
ब्रोंकियोल्स। अगर आप लोग को याद हो जो हमारी आर्टरी जब डिवाइड होती थी तो हम लोग क्या बोलते थे, आर्टरीओल्स, वो भी इसी तरीके से होती थी। वेन वेन हमारा जो वेन्स थी, वेन्स जब डिवाइड होती थी तो वेन्यूल्स। तो इसी तरीके से जब हमारे ब्रोंकाई डिवाइड होते हैं तो ब्रोंकियोल्स। काफ़ी सिंपल है, समझ गए होगे। लाइनिंग बन गई यहाँ पे, देखो कॉपी गंदी हो गई, वैसे गंदी ही है ये कॉपी, अच्छी अच्छी है नहीं। यहाँ पे ये कंटेंट, ये कंटेंट मुझे सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, ठीक है, बस आप लोग के लिए जल्दी जल्दी हम कहीं से भी बना रहे हैं। आ, बाकी क्या किया जा सकता है। Bronchi of lungs further divided into smaller branches known as bronchioles, यानी यहाँ पे जो ब्रोंकाई है फर्दर डिवाइड हो जाता है। ब्रोंकियोल्स डोंट हैव कार्टिलेज, इनके पास कार्टिलेज नहीं होता है। और उसके बाद यहाँ पे ये हमारी लाइन होती है क्यूबॉइडल एपिथेलियम, एपिथेलियल टिश्यू का एक टाइप होता है। लाइन मतलब यहाँ पे जो इनकी इनर लाइनिंग, यानी ये जो इनर वाला पार्ट होता है ये हमारा क्यूबॉइडल एपिथेलियम से मिलकर बना होता है। फंक्शंस की अगर हम लोग बात करें तो bronchioles end up to form alveoli and hence plays a major role in pathway of air from bronchi to alveoli. अब ये एल्वियोली क्या है, देखो ये लाइन आप लोग हटा ही दो, अभी हम लोग एल्वियोली देखते हैं तब समझ में आएगी। तो अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं अपने एल्वियोली के बारे में। Alveoli are known as functional unit of lungs and consist of a small hollow area for gaseous exchange. अब देखो ये ना हमारे पूरे के पूरे Respiratory System या फिर कह सकते हो लंग्स का सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है। क्यों? सबसे पहले हम लोग इसका स्ट्रक्चर थोड़ा सा देखते हैं कैसा होता है। देखो ये थी हमारी यहाँ पे मस्त सी ट्रैकिया, ठीक है, और ये हमारी डिवाइड हो गई थी किसमें, ब्रोंकिस, ब्रोंकाई में, ब्रोंकाई में, ठीक है। और ये जो ब्रोंका ब्रोंकाई थे ये हमारे डिवाइड हो गए थे किसमें, ब्रोंकियोल्स में, ठीक है, ओके, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया। और ये हमारे क्या होते हैं, ये हमारे लंग्स के अंदर होते हैं, है ना। ये ये हमारा लेफ़्ट और ये हमारा राइट लंग हो गया। काफ़ी अच्छा सा लंग हम लोग बना रहे हैं, काफ़ी भद्दा सा, कोई बात नहीं, फिगर में आप लोगों को काफ़ी अच्छा लगने को मिल जाएगा। और अब देखो क्या है, देखो इतना तो समझ गए ना, ये क्या है, ये ट्रैकिया है, ये क्या है, ये ब्रोंकाई है, ये क्या है, ये हमारे ब्रोंकियोल्स हैं, इतना तो पता चल गया ना। अब क्या होता है, देखो ये जो ब्रोंकियोल्स है ना, अब देखो ये जहाँ पे एंड होते हैं तो यहाँ पे हमें देखने को मिलती है कुछ गुच्छेनुमा आकृति। यहाँ पे आप लोग को थोड़ा सा कुछ इस तरीके से गुच्छेनुमा आकृति, गुच्छा टाइप का देखने को मिलता है, ठीक है, गुच्छा टाइप का। और इन्हीं गुच्छे को हम लोग क्या बोलते हैं, इन्हीं गुच्छे को हम लोग बोलते हैं एल्वियोली। और ये एल्वियोली करते क्या है, देखो आप लोग जब सांस लेते हो, हवा लेते हो, तो हवा देखो इसी तरीके से तो आती है। अब ये जो हवा है ये हमारी ऐसे डिवाइड हो जाती है, एक हमारी राइट में गई, एक हमारी गई लंग में और लेफ्ट में, ठीक है। अब लेफ्ट में जब जा रही है तो देखो यहाँ से जाते जाते सबसे कहाँ जाएगी, हमारे ब्रोंकियोल्स में ही तो जाएगी, है ना, ब्रोंकियोल्स में गई, इधर भी हमारे ब्रोंकियोल्स में गई। अब ये जो ब्रोंकियोल्स है जब यहाँ पे पहुँची तो अब एट लास्ट में कहाँ जाएगी भैया, एट लास्ट में तो ये हमारे इसी एल्वियोली के पास जाएगी ना, इसको हम लोग बोलते हैं एल्वियोली।
एल्वियोली। तो यहाँ पे देखो ये हवा हमारी एल्वियोली में ही तो गई। अब ये एल्वियोली में ही देखो क्या होता है, अब इसी एल्वियोली से ध्यान से सुनना, इसी एल्वियोली से हमारी बहुत सारी हमारी ब्लड वेसल्स कह सकते हो जॉइंट होती हैं। अब देखो ऐसे नहीं होती हैं, बस समझाने के लिए बता रहे हैं। देखो जैसे इसको बड़ा ये हो गया एल्वियोली, और यहाँ पे हमारी देखो इस तरीके से, अब अब देखो ऐसे हो ज़रूरी नहीं है, बस हाइपोथेसिस मेरा है थोड़ा सा ऐसे समझाने के लिए। तो यहाँ पे देखो बहुत सारी यहाँ पे होती है ब्लड सप्लाई। तो यहाँ पे जो जो ऑक्सीजन इसके पास आई, अब ये क्या करती है, ये हमारी यहाँ से ब्लड के पास भेज देती है, ठीक है। और ब्लड हमारा क्या करता है, इसको दे देता है हमारा सी ओ टू, सी ओ टू। और उसके बाद इसी एल्वियोली से हमारा सी ओ टू होते होते बाहर निकलता है, और इसी एल्वियोली से होते होते हमारा ओ टू हमारे ब्लड में जाता है। और हम लोगों ने क्या देखा था, सबसे पहला एक्सचेंज हमारा कहाँ होता है, सबसे पहला एक्सचेंज होता है हमारा एक्सटर्नल एनवायरनमेंट और लंग्स के बीच में, ठीक है। तो वो हमारा लंग्स के बीच में हो, और उसके बाद कहाँ होता है, लंग्स से हमारा ब्लड के बीच में। तो लंग्स से ब्लड के बीच में कैसे होता है, हमारे इस एल्वियोली के थ्रू होता है, ठीक है। तो कैसे होता है सब लोग समझ गए ना। तो इस एल्वियोली के थ्रू हमारा इस तरीके से हमारा जो है ऑक्सीजन और सी ओ टू का ट्रांसफ़र होता है। I hope कि आप लोग समझ गए होंगे, एल्वियोली बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, है ना इंपॉर्टेंट, क्योंकि इसी के थ्रू तो हो रहा है। और so alveoli are known as functional unit of, देखो ये फंक्शनल यूनिट है, यानी लंग्स का सबसे मेजर फंक्शन तो यही परफॉर्म कर रही है। क्या फंक्शन लंग्स का बताओ, हमारा लंग्स का फंक्शन यही तो है कि हमारे ऑक्सीजन और सी ओ टू का ट्रांसपोर्ट करना। तो मेन तो भैया इसी के थ्रू हो रहा है, यानी यही हमारा फंक्शनल यूनिट है, यही फंक्शन परफॉर्म कर रही है। And consist of hollow area, उसके अंदर देखो हॉलो एरिया होता है, यानी कि इसके अंदर हॉलो एरिया होता है। और उसके बाद they are lined by simple squamous epithelium. अब ये भी हमारे एपिथेलियल का टिश्यू का एक टाइप है, आप लोगों को नहीं पता है तो जाके देख लेना। तो ये हमारी इसकी लाइनिंग होती है इससे, और उसके बाद यहाँ पे ये गैसेस एक्सचेंज को सर्व करता है। उसके बाद हमारे हमारे दोनों लंग्स को मिला के हमें जो है लगभग 300 मिलियन एल्वियोली देखने को मिलती है। अब यहाँ पे तो हम लोगों ने सिंपल सी आठ बना दी है, बस 300 मिलियन आइडिया भी नहीं लगा सकते, इतनी ज़्यादा होती है, ठीक है। They are rich in blood supply, और देखो यहाँ पे बहुत सारी ब्लड सप्लाई होती है, तभी तो हमारा एक्सचेंज होता है ब्लड में। They contain two type of cells, इनके अंदर दो टाइप की सेल होती है, हमारे न्यूमोसाइट्स और एल्वियोलर मैक्रोफेजेस। और हमारे ये क्या करते हैं, हमारे जो भी बैक्टीरिया वगैरह होते हैं उनको किल करने का काम करते हैं। फंक्शंस की बात करें तो alveoli is the site where exchange of oxygen and carbon dioxide occurs during the process of breathing. यानी ब्रीथिंग के दौरान हमारा जो भी ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज होता है वो होता है। उसके बाद once the once the blood receives oxygen it further transfer it to all the cells of. और उसके बाद देखो यहाँ पे जो हमारा ब्लड है जब ऑक्सीजन ले लेता है तो सेल को दे देता है। काफ़ी सिंपल है, आप लोग समझ गए होंगे, इतनी देर से हम लोग यही तो बता रहे हैं। सो, अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं अपने लंग्स के बारे में। थोड़ा सा इसको डिटेल में देखेंगे क्योंकि इसके लिए आपके सिलेबस में अलग से टॉपिक दे रखा है, एग्जाम में भी क्वेश्चन बन जाता है।
Lungs are the principal organ of respiration. देखो ये, ये होता है हमारा लंग्स, ये होते हैं हमारे प्रिंसिपल ऑर्गन, यानी इन्हीं के अंदर पूरी रेस्पिरेशन की प्रोसेस होती है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि हमारा रेस्पिरेशन ऑर्गन कौन सा है, तो आप लोग गधों की तरह यहाँ पे नाक मत बता देना, ठीक है। हमारा नोज रेस्पिरेशन ऑर्गन नहीं होता है, मतलब मेन नहीं होता है, मेन हमारा रेस्पिरेशन ऑर्गन हमारा लंग्स होता है। तो आज से आप लोग इस चीज़ का ध्यान रखना। The lungs are pair of spongy air filled one filled with cone shaped, अच्छा क्या लिखा हुआ है, the lungs are pair of spongy air filled cone shaped organ located on either side of chest. यानी यहाँ पे देखो जो हमारे लंग्स हैं वो हमारे चेस्ट के दोनों दो लंग्स देखने को मिलते हैं, और ये किसके बने होते हैं, देखो ये हमारे स्पॉन्जी नेचर के होते हैं थोड़ा सा, और एयर फिल्ड इनके अंदर हवा भरी होती है, थोड़ा सा कोन शेप, देखो ये कोन शेप का दिख रहा है ना। देखो थोड़ा सा नाइट है तो शायद मेरा दिमाग थोड़ा सा काम नहीं कर रहा है और ज़्यादा पता नहीं। They are present in pair left lung and right lung, okay. और ये हमारे जो है पेयर में होते हैं left lung and right lung. अब देखो लेफ्ट और राइट दो होते हैं ना, ये हमारा ये हमारा राइट हो गया, ये हमारा लेफ्ट हो गया। अच्छा ये आप लोग को लग रहा होगा कि ये राइट है ये लेफ्ट है, जबकि ये इसको हम लोग यहाँ पे राइट बोलते हैं और इसको हम लोग लेफ्ट बोलते हैं। ऐसा क्यों होता है, जबकि सामने से तो आप लोग को ये वाला राइट दिख रहा होगा, है ना। ऐसा क्यों होता है? एक्चुअल में इसको हम लोग ऐसे नहीं देखते हैं, देखो इसको हम लोग ऐसे देखते हैं भैया, ऐसे देखो ये आप लोग जो है इसको ऐसे आगे की तरफ से देखोगे तो ये देखो ये हमारा हो गया, अब ये हमारा लेफ्ट में आ गया और ये हमारा राइट में आ गया। तो हम लोग इसको इस तरीके से देखते हैं, यानी हम लोग इसको देखते हैं कि सामने हमारा एक इंसान खड़ा हुआ है। देखो ये ये हमारा एक इंसान, काफ़ी अच्छा सा इंसान हमारा खड़ा हुआ है। तो आ, <laughs> तो ये इंसान है ना, तो इसको ऐसे देखो ना, इस इंसान को तो ऐसे देखते हैं हम लोग, समझ गए ना। हाँ ठीक है। The lungs are covered by a double membrane known as pleural membrane. अब यहाँ पे देखना ये जो लंग्स है ना हमारा, ये तो ये जो लंग्स है ना इसके इसके आ, रुको, ये जो लंग्स है तो इसके पास ना हमें डबल ले, देखो यहाँ पे हमें जो है एक डबल लेयर देखने को मिलती है, समझ रहे हो, डबल लेयर। देखो एक होती है ये वाली हो गई आउटर, ये वाली हो गई इनर, और दोनों को हम लोग यहाँ पे बोलते हैं प्लूरल मेम्ब्रेन। अब देखो दोनों का नाम डेफिनेटली अलग होता है, क्या नाम होता है वो भी देख रहे हैं। तो दोनों को हम लोग बोलते हैं प्लूरल मेम्ब्रेन। आउटर वाली यानी देखो ये जो बाहर वाली है इसका नाम होता है हमारा पराइटल प्लूरा, और इनर वाली का नाम होता है हमारा विसरल प्लूरा, यानी इस वाली का विसरल। और इन दोनों के बीच में जो फ्लूइड होता है, देखो इसके बीच में स्पेस है, इसके बीच में होता है फ्लूइड, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं प्लूरल फ्लूइड। काफ़ी सिंपल है, प्लूरा आप लोग को याद रखना है, बाकी बाकी सिंपल है। The left lung the left lung is slightly smaller than right lung. अच्छा ये देखो ना काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है।
देखो ये जो हमारा, ये जो हमारा लेफ्ट वाला लंग होता है, ये वाला, ठीक है, ये हमारा इससे स्मॉल होता है, यानी कि ये वाला हमारा जो राइट वाला है, देखो राइट हम लोग उसको बोलते हैं, क्यों बोलते हैं वो देख लिया, ये वाला काफ़ी, ये वाला बड़ा होता है इसके मुकाबले। ऐसा होता क्यों है पता है? ऐसा इसलिए होता है, देखो ये थोड़ा सा अंदर की तरफ धंसा हुआ है, तो ऐसा नहीं है कि मैंने डिज़ाइन बनाने के लिए बना दिया है, एक्चुअल में थोड़ा ऐसा होता ही है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पे हमें देखने को मिलता है हमारा हार्ट, और ये हार्ट क्या करता है, ये इस वाले लंग्स को थोड़ा सा दबा देता है, जिसकी वजह से इसका साइज हमारा इसके मुकाबले थोड़ा सा छोटा देखने को मिल जाता है। तो ये था हमारा यहाँ पे कुछ लंग्स के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अभी कुछ पॉइंट्स और भी देख लेते हैं क्योंकि ये हमारा थोड़ा सा बड़े में आ जाता है। तो यहाँ पर देखो काफ़ी सिंपल है, इसको हम लोग यहाँ पे चार पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। पहला हो गया एपेक्स जो कि हमारा सुपीरियर पोर्शन होता है, फिर हो गया बेस जो कि इंफीरियर पोर्शन, फिर कास्टल जो कि हमारा जो भी हमारी रिब्स होती हैं, रिब्स रिब्स आप लोग को पता है ना, हमारी बोन्स होती हैं रिब्स, तो उसके जो हमारा अगेंस्ट होता है जो सरफेस, उसको हम लोग बोलते हैं कोस्टल। और जो हमारी मीडियास्टेनम की लेटरल बाउंड्री होती है उसको हम लोग बोलते हैं सरफेस वाला पार्ट, ठीक है। तो बात करें हम लोग यहाँ पे अपने लोब्स ऑफ लंग्स के बारे में, तो देखो हमारे जो दोनों लंग्स हैं उनके पास यहाँ पे डिफरेंट नंबर ऑफ लोब्स होते हैं। अब लोब्स देखो क्या है, यहाँ पे जैसे ये ये वाला हो गया हमारा यहाँ पे राइट वाला, ठीक है, और ये वाला हो गया हमारा यहाँ पे लेफ्ट वाला। सो यहाँ पे देखो ये जो राइट वाला लंग है ना, तो राइट वाले में हमें देखने को मिलते हैं तीन लोब, यानी कि देखो लोब मतलब कह सकते हो एक टाइप के पोर्शन। तो यहाँ पे हमें तीन लोब देखने को मिलते हैं, जबकि यहाँ पे हमें जो है सिर्फ दो लोब ही देखने को मिलते हैं लेफ्ट वाले में। तो लेफ्ट वाले जो दो लोब हैं उनका नाम होता है सुपीरियर इन्फीरियर, यानी कि ऊपर वाला नीचे वाला। और यहाँ पे तीन है तो देखो एक ऊपर वाला, बीच वाला, नीचे वाला, सुपीरियर मिडिल इन्फीरियर। काफ़ी सिंपल सा नाम है, आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं अपने Mechanism Of Respiration के बारे में। तो देखो यहाँ पे जो हमारी Mechanism Of Respiration है वो हमारी दो मेजर स्टेप में डिवाइड कर सकते हैं हम लोग। पहला हो गया हमारे यहाँ पे ब्रीथिंग मैकेनिज्म और दूसरा हो गया हमारे यहाँ पे एक्सचेंज ऑफ गैसेज। अब यहाँ पे देखो थोड़ा सा लाइनिंग हमारी बहुत अलग सी चली गई है, तो आप लोग थोड़ा सा इग्नोर कर देना, काफ़ी जल्दी जल्दी में हम लोगों ने लिखा है इसको। सो यहाँ पे देखो अगर हम लोग बात करें अपने पहले स्टेप की मैकेनिज्म ऑफ ब्रीथिंग की, तो the process is in which air moves in and out. देखो ब्रीथिंग वही चीज़ है जो अभी हम लोगों ने स्टार्टिंग में देखी थी कि हमारा जो भी एयर बाहर जाती है और अंदर जाती है लंग्स से, ठीक है, तो वही हमारी ब्रीथिंग होती है। ब्रीथिंग देखो हमारी दो मेजर स्टेप में डिवाइड होती है, पहला होता है इंस्पिरेशन, दूसरा होता है एक्सपायरेशन। इंस्पायरेशन का मतलब क्या हो गया, हम लोग जब यहाँ पे बाहर से हवा अंदर ले रहे हैं, और एक्सपायरेशन का मतलब क्या हुआ, जब हम लोग अंदर से बाहर हवा एक्सहेल कर रहे हैं, छोड़ रहे हैं। तो इंस्पायरेशन की बात करें देखो यही है हमारा mechanism of respiration main. Exchange of gases तो हमारा छोटा सा पार्ट है, मेन यही है, इसको समझना आप लोग। The process of intake of atmospheric air is simply known as inspiration, यानी जब हम लोग अपनी एटमॉस्फेरिक एयर को अंदर लेते हैं अपने अंदर, तो उसको हम लोग बोलते हैं inspiration. In this process air moves from atmosphere to lung. और जब हम लोग यहाँ पे In this process in this process air moves from atmosphere to lungs. और देखो यहाँ पे क्या होता है, हमारा एटमॉस्फेयर से लंग्स में एयर जाती है। The process is also known as in known as inhalation. और देखो यहाँ पे जो इंस्पायरेशन है तो इसको हम लोग यहाँ पे इनहेलेशन भी बोल सकते हैं, दूसरा नाम होता है, बाकी कुछ नहीं, दोनों साइनोनेम है। और ये हमारी एक एक्टिव प्रोसेस है, यहाँ पे हमें एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। अगर हम लोग यहाँ पे अपने इंस्पायरेशन की बात करें तो हमारी देखो यहाँ पे दो मेन मसल्स इन्वॉल्व होती हैं। पहला होता है हमारे यहाँ पे डायफ्राम और दूसरा होता है हमारे यहाँ पे एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स। अच्छा, यहाँ पे देखो जो हमारा Respiratory System है, यहाँ पे आप लोगों को एक बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। यहाँ पे जो दोनों लंग्स है ना, इसके नीचे आप लोगों को एक मसल्स देखने को मिलती है जो कि होती है हमारी डायाफ्राम। इसको हम बोलते हैं डायाफ्राम। और देखो ये हमारे रेस्पिरेशन का सबसे मतलब रेस्पिरेशन की प्रोसेस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ध्यान से सुनना, अभी हम लोग देखेंगे। तो यहाँ पे देखो जब हम लोग सांस लेते हैं तो हमारी दो मसल्स इन्वॉल्व होती हैं और छोड़ने पे भी यही दोनों इन्वॉल्व होती हैं। अभी कैसे होती हैं देख रहे हैं, पहला हो गया डायफ्राम और दूसरा हो गया इंटर एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल। अच्छा ये क्या होती है, देखो जो हमारी रिब्स होती हैं, रिब केज आप लोगों को स्क्रीन पे दिख रहा होगा, उसके अंदर जो मसल्स होती है उसको हम लोग बोलते हैं इंटरकोस्टल मसल्स, ठीक है। तो बात करें हम लोग यहाँ पे इंस्पायरेशन मैकेनिज्म के बारे में। देखो वैसे तो हम लोगों ने इसको काफ़ी सिंपल और शॉर्ट में लिख दिया है, क्योंकि देखो वैसे आप लोग का एग्जाम आ ही चुका है, तो अगर हम लोग ज़्यादा कॉम्प्लेक्स में जाते तो आप लोगों को समझ में चीज़ें आती ना, और लास्ट टाइम पे इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन कैरी करना मुश्किल हो जाता है, तो हम लोगों ने इसको काफ़ी सिंपली लिख दिया है। बट होता ये बहुत डिटेल में, ठीक है, मतलब इसके अंदर काफ़ी सारे चीज़ें होती हैं, बट आप लोग सिंपली समझो। हमारी इंस्पायरेशन में बहुत, देखो ये काफ़ी सिंपल सा फ्लो चार्ट है, चार लाइन का, आप लोग याद कर लो, बिल्कुल इसी तरह एग्जाम में लिख के आ जाना, नंबर वगैरह बिल्कुल भी नहीं कटेंगे। इंस्पायरेशन मैकेनिज्म की बात करें तो हमारा सबसे पहला होता है कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डायफ्राम मसल्स। यानी देखो जब हम लोग यहाँ पे सांस लेते हैं तो होता क्या है, सबसे पहले जो डायफ्राम मसल है ये हमारी थोड़ी सी कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है, यानी ये हमारी थोड़ी सी जो है कुछ इस टाइप से हो जाती है, और ये थोड़ा सा क्या होता है, ये थोड़ा सा नीचे आ जाती है, जिसकी वजह से होता क्या है, देखो जब ये कॉन्ट्रैक्ट होती है तो इसके कॉन्ट्रैक्ट होने की वजह से होता क्या है, enlargement of thoracic cavity. Thoracic cavity क्या होता है, जो भी हमारा यहाँ पे थोरासिक केज होता है, जो भी हमारा रिब केज होता है, उसी को हम लोग यहाँ पे थोरासिक कैविटी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे होता क्या है, देखो जब हम लोग यहाँ पे सांस लेते हैं, ठीक है, हवा को इनहेल करते हैं, तो सबसे पहले डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट होता है, उसकी वजह से ये जो थोरासिक कैविटी है ये बढ़ जाती है। देखो इसको थोड़ा सा समझना तभी समझ में आएगा। देखो ये होती है हमारी कुछ इस तरीके से थोरासिक कैविटी, ठीक है, इस तरीके से। अब होता क्या है कि जैसे मान लो ये हमारी नॉर्मल शेप में है, तो जब हम लोगों ने सांस ली ना तो ये थोड़ा सा बढ़ जाती है, यानी कि थोड़ा सा बड़ी हो जाती है, समझ रहे हो, ये थोड़ा सा इनलार्ज हो जाती है।
अब जब ये इनलार्ज होती है तो होता क्या है, देखो ये होती इनलार्ज क्यों है, डायफ्राम के कॉन्टैक्ट होने की वजह से। और जब डायफ्राम कॉन्टैक्ट हुआ, ये इनलार्ज हुई तो हुआ क्या, अच्छा देखो जो चीज़ जितनी छोटी है इसको बिल्कुल आप लोग समझ सकते हो कि जब ये छोटी सी है, यानी कि जब ये नॉर्मल शेप में है, तो इसके अंदर जो प्रेशर है, चलो वो मान लेते कुछ भी प्रेशर रहा हो, वो हमारा एक नॉर्मल प्रेशर है। अच्छा जब ये थोड़ी सी बड़ी हो गई तो इसके अंदर का जो प्रेशर है वो बताओ कम होगा कि ज़्यादा होगा, आप बताओ। जैसे मान लो हम लोगों ने किसी चीज़ को बहुत प्रेशर से दबा रखा है, अब अगर हम लोग थोड़ा सा उसको यहाँ पे खुला छोड़ दें, देखो यहाँ पे ये क्या हुआ, ये थोड़ा सा आप कह सकते हो ओपन हो गई ना, तो यहाँ पे प्रेशर बढ़ेगा कि कम होगा, यहाँ पे प्रेशर जाएगा लो, यहाँ पे प्रेशर कम होगा, ध्यान रखना, ठीक है। क्योंकि ये अगर मान लो इसको हम लोग कॉन्ट्रैक्ट करवा देते, अगर ये रिब हमारी और सिकुड़ जाती तो प्रेशर हमारा बढ़ जाता, बट चूंकि ये थोड़ा सा हमारी बढ़ गई है तो यहाँ पे क्या हुआ, प्रेशर हमारा घट गया। अच्छा जब हमारा यहाँ पे प्रेशर घट गया तो हुआ क्या, अब देखो जैसे एक होता है हमारा इन्वायरमेंट, ठीक है, और एक हो गया हमारा यहाँ पे, देखो ये इन्वायरमेंट का प्रेशर हो गया और ये हो गया हमारे यहाँ पे इंटरनल प्रेशर मान लेते हैं। अब यहाँ पे देखो हुआ क्या, इंटरनल प्रेशर हमारा कर गया डिक्रीज और इन्वायरमेंट का प्रेशर तो अभी भी नॉर्मल है, तो अब क्या हुआ, इसके मुकाबले इसका प्रेशर कम हो गया। और देखो यहाँ पे क्या हुआ, प्रेशर का हो गया डिफरेंस, कैसा, हाई टू लो। और यहाँ पे सिंपली हुआ क्या, ये जो हमारी एयर थी जिसको हम लोगों ने इनहेल किया, तो ये सिंपली हमारे हाई टू लो, देखो ये बिल्कुल डिफ्यूजन मैकेनिज्म के थ्रू, बिल्कुल सिंपल डिफ्यूजन, हमारा हाई हाई कह सकते हो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ एयर हमारी क्या हुई, हमारी इनहेल हो गई, यानी सिंपली जो एयर है वो हमारी हमारे लंग्स के अंदर सिंपली इंटर हो गई, यानी डिक्रीज जिसकी देखो जब हमारी थोरासिक कैविटी इनलार्ज हुई तो हमारा क्या हुआ, pressure inside thoracic cavity decrease हो गया, जिसकी वजह से हमारा जो लंग्स है उसके अंदर हमारी एयर फिल हो गई। देखो लंग्स हमारा इसी थोरासिक कैविटी के अंदर ही रहता है। तो और उसके बाद हम लोग बात करें अपने एक्सपायरेशन की, तो यहाँ पे क्या होता है, the process in which the air moves from lungs to the atmosphere is known as expiration, it is also known as exhalation. और देखो वही चीज़ है कि यहाँ पे क्या होता है, हम लोग हवा को छोड़ते हैं और इसको हम लोग एक्सहेलेशन भी बोलते हैं। और ये हमारी एक पैसिव प्रोसेस है, यहाँ पे हमें कोई भी एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं होती, ये अपने आप हो जाती है। अब एक्सपायरेशन मैकेनिज्म की बात करें तो यहाँ पे देखो जस्ट आप लोग को इंस्पायरेशन का उल्टा रखना है। देखो वहाँ पे डायफ्राम मसल्स कॉन्ट्रैक्ट हुई थी, यहाँ पे फिर से रिलैक्स होंगी, यानी फिर से ये जो नॉर्मल पोजीशन पे आ जाएंगी। जब ये नॉर्मल आएंगी तो क्या होगा, ये जो हमारा थोरासिक कैविटी बढ़ गई थी, इनलार्ज हुई थी, उसका वॉल्यूम डिक्रीज करेगा, फिर से नॉर्मल आ जाएगा। अच्छा जब वॉल्यूम डिक्रीज करेगा तो यहाँ पे क्या होगा, जो प्रेशर कम हुआ था वो फिर से बढ़ेगा, यानी नॉर्मल पे आ जाएगा। और जब ये प्रेशर बढ़ेगा तो क्या होगा, अब जब प्रेशर बढ़ रहा है तो अब हमारा क्या होगा, जो हमारा एक्सहेलेशन है यानी कि जो हमारी एयर है वो हमारी बाहर चली जाएगी, यानी अब प्रेशर अंदर ज़्यादा हो गया, बाहर कम हो गया, और एयर हमारी हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ मूव कर जाएगी। तो ये काफ़ी सिंपल सा हमारा आ, रेस्पिरेशन का मैकेनिज्म था। अब देखो यहाँ पे हमारा इसका जो है एक स्टेज टू भी है, जो कि हमारा एक्सचेंज ऑफ गैसेज। देखो काफ़ी सिंपल है, the gases exchange occurs in alveoli, हमें पता है एल्वियोली में होता है। It depends upon pressure difference. अच्छा ये भी हमारा ब्लड और टिश्यू के प्रेशर डिफरेंस पे डिपेंड करता है। देखो ये सारे पॉइंट कुछ ऐसे हैं नहीं, आप लोग याद कर लेना। बाकी एक्सचेंज ऑफ गैसेज अगर हम लोग बात करें तो हमारा मेजरली जो है तीन स्टेप में देखने को मिलता है। पहला होता है ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन, फिर होता है सेलुलर रेस्पिरेशन, फिर होता है ट्रांसपोर्ट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। तो ट्रांसपोर्ट ऑफ O2 की बात करें तो जब भी देखो हमारा O2 यहाँ पे एल्वियोली से ब्लड में ट्रांसफ़र होता है तो ब्लड क्या करता है, तो ब्लड हमारा देखो यहाँ पे ऑक्सीजन को कैरी कौन करता है ब्लड के अंदर। अगर आप लोग को याद हो जब हम लोगों ने ब्लड वाला चैप्टर देखा था तो ऑक्सीजन को कैरी करने का काम हमारा हीमोग्लोबिन करता है। तो ब्लड के अंदर जो हीमोग्लोबिन है वो हमारे इस ऑक्सीजन को कैरी करता है और कहाँ लेके जाता है, हमारे सेल के पास। और उसके बाद क्या होती है, उसके बाद होती है सेलुलर रेस्पिरेशन। तो सेल्यूलर रेस्पिरेशन में क्या होता है, the O two released by cell received by cell is further used for the process of cellular respiration in which cells uses O two to break down the glucose into C O two and energy should be produced. यानी यहाँ पे देखो क्या होता है, ये ऑक्सीजन है जब ये सेल को मिलती है तो यहाँ पे यूज करता है हमारे किसके लिए, सेल्यूलर रेस्पिरेशन के लिए। यहाँ पे ग्लूकोज को ब्रेक करता है और यहाँ पे सी ओ टू रिलीज करता है। और जब सी ओ टू रिलीज करता है तो क्या होता है, now C O two is a waste product, hence it is further transferred from cell to blood and then the blood to lungs and then finally exhaled out. तो इस तरीके से हमारी जो है, समझ गए होगे ना, यहाँ पे क्या है बता रहे हैं कि सी ओ टू हमारा चला जाता है बाहर इसी तरीके से। तो ये हमारी होती है Mechanism Of Respiration. देखो एक छोटा सा लेकिन काफ़ी अजीब सा टॉपिक आप लोग यहाँ पे देख लो जल्दी से, lungs volume and lungs capacity. देखो Lungs Volume क्या होता है, देखो जैसा इसका नाम है वॉल्यूम, वॉल्यूम मतलब लंग्स के अंदर का स्पेस होना है, ठीक है। तो lung volume are also known as respiratory volumes, it refers to the volume of gas in the lungs at a given time. देखो यहाँ पे Lungs Volume कुछ है नहीं, यहाँ पे हम लोग कुछ कंडीशंस देते हैं अलग अलग टाइप की, जैसे कि अभी इसका टाइप में देखेंगे, और उन कंडीशंस में हम लोग देखें देखते हैं कि जो हमारा लंग है उसके अंदर कितनी जो हमारी गैस है उसका वॉल्यूम कितना है, यानी कितनी गैस हमारे लंग्स के अंदर भरी पड़ी है। पहला होता है टाइडल, फिर होता है इंस्पायरेटरी, फिर होता है एक्सपायरेटरी, फिर होता है रेसिडुअल। तो टाइडल वॉल्यूम की अगर बात करें तो देखो ये हमारा सबसे सिंपल होता है। It is simply defined as amount of air inhaled और exhaled during the normal breath. यानी देखो नॉर्मली कुछ नहीं, यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा कंडीशन नहीं है, हम लोग जैसे सांस ले रहे हैं नॉर्मल में, यहाँ पे हमारे साथ कुछ हुआ नहीं है, तो नॉर्मली जब हम लोग सांस लेते हैं और सांस छोड़ते हैं तो एक बार में हम लोग जो है 500 सौ एम एल आप कह सकते हो कि हवा लेते हैं और 500 सौ एम एल ही हवा हम लोग एक बार में रिलीज करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा नॉर्मल इनहेल और एक्सहेल रेट होता है किसका, हमारे गैसेज का। गैसेज बोल सकते हो, हवा बोल सकते हो, जो आप लोग को सही लगे।
उसके बाद हम लोग बात करें अपने इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम की, तो it is the maximum amount of air inhaled by a deep deep inspiration process. अच्छा ये देखो, ये थोड़ा सा अलग चीज़ है, यहाँ पे ध्यान देना। देखो कभी कभी क्या होता है कि आप लोगों ने, अगर आप लोगों ने कभी व्यायाम वगैरह किया हो, वो वाला एक होता है ना कि हमारा लंबी सी सांस अंदर लो और लंबी सी सांस बाहर छोड़ो, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग बहुत लंबी सी सांस अंदर लेते हैं। देखो आप लोग ट्रायल करके देख सकते हो, हम लोग बहुत लंबी सी सांस लो, मतलब अपने फुल पोटेंशियल से आप लोग क्या करो कि सांस पूरा एकदम बाहर से जितना अंदर तक खींच सकते हो आप लोग खींचो। तो जब आप लोग अपनी फुल कैपेसिटी, यहाँ पे देखो it is the maximum amount of air inhaled by a deep inspiration, यानी जब आप लोग बहुत डीप इंस्पायरेशन, बहुत लंबी सांस लेते हो, तो जितनी लम, मतलब मैक्सिमम यानी जितनी लंबी आप लोग ले सकते हो, तो उतनी लंबी सांस लेने के बाद जितना एयर आपके लंग्स में पहुँच जाता है उस चीज़ को हम लोग बोलते हैं इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। और ये हमारा कितना होता है, पच्चीस सौ से तीन हज़ार एम एल। यानी अगर आप लोग चाहो, वैसे नॉर्मली हमारा पाँच सौ एम एल हम लोग हवा लेते हैं, लेकिन अगर आप लोग फुल पोटेंशियल पे आ जाओ तो इतनी हवा आप लोग जो है अपने अंदर ले सकते हो। और एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम की बात करें तो देखो ये भी बिल्कुल सेम है। It is simply divided as the maximum amount of air exhaled by a deep expiration. यानी देखो पहले आप लोगों ने लंबी सी सांस ली, ठीक है, और उसके बाद लंबी सी सांस छोड़ी। तो लंबी सी सांस जब आप लोग लेते हो तब आपके अंदर जो है लगभग तीन हज़ार एम एल हवा आ सकती है, और जब छोड़ते हो तो छोड़ आप लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ एक हज़ार से बारह सौ एम एल ही छोड़ सकते हो, ठीक है। जितनी ले सकते हो उतनी छोड़ नहीं सकते, छोड़ कम ही सकते हो, तो इस चीज़ को ध्यान रखना। और बात करें हम लोग यहाँ पर रेसिडुअल वॉल्यूम की, देखो ये थोड़ा सा अलग टाइप का, इसको थोड़ा सा दिमाग ध्यान रखना। It is amount of air that remains inside lungs after forceful exhalation. देखो यहाँ पे इसके आप लोग जो है लैंग्वेज पे मत जाओ, इसमें सिंपली समझो इसमें क्या होता है। इसमें हम लोग क्या करते हैं, जो हमारा इंस्पायरेटरी है, ठीक है, इससे हम लोग इसको माइनस कर देते हैं। यानी सिंपली बात करें तो इसमें क्या बताया जा रहा है कि आप लोग जो है एक बार बहुत लंबी सांस लो और उसके बाद बहुत लंबी सांस छोड़ो, उसके बाद इन दोनों चीज़ों के बीच में जितना वॉल्यूम बच गया, यानी इसमें से इसको माइनस करने के बाद जितना बच गया वो हो जाता है हमारे यहाँ पे रेसिडुअल वॉल्यूम। एंड फाइनली बात करें हम लोग अपने लंग कैपेसिटी के बारे में, तो देखो ये कुछ नहीं है, बाकी देखो यहाँ पे क्या है, लंग कैपेसिटी आर डिराइव्ड। देखो ये हमारा Lungs Volume से ही डिराइव किया गया है, यहाँ पे कुछ अलग सी चीज़ नहीं है। कैसे, यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट Lungs Volume के समेसन, यानी कि हम लोग क्या करते हैं कि जो भी हम लोगों ने अभी चारों Lungs Volume देखे उसी को जोड़ जाड़ के हम लोग यहाँ पे इसको निकालते हैं। यानी यहाँ पे देखो काफ़ी इसमें भी बहुत सारे टाइप होते हैं, जल्दी से इसको देख लेते हैं। तो टोटल लंग कैपेसिटी की अगर हम लोग बात करें तो टोटल यहाँ पे देखो ये अलग अलग टाइप के होते हैं। तो पहला होता है टोटल लंग कैपेसिटी, देखो ये काफ़ी सिंपल है, बाकी सारे बहुत अजीब है। तो ये टोटल लंग कैपेसिटी यहाँ पे क्या है, the total volume of air that a person can hold in its lungs after a forced exhalation. यानी जब हम लोग बहुत डीप वाली एक्सहेलेशन करते हैं, जो हम लोगों ने देखा था, तो टोटल वॉल्यूम यानी दोनों लंग्स मिला के हम लोग कितना वॉल्यूम ले सकते हैं, तो टोटल हमारा हो जाता है छः हज़ार। देखो एक एक में तीन हज़ार तो दोनों में तीन छः हज़ार हो गया, ठीक है।
देखो मेल्स में लगभग ये सिक्स थाउजेंड होता है और फीमेल्स में थोड़ा सा कम होता है, थोड़ा फोर्टी फाइव हंड्रेड होता है। और वाइटल कैपेसिटी की बात करें तो ये क्या होता है, देखो अब इसमें आप लोग यार देखो इसमें कुछ डेफिनेशन पे जाने वाला नहीं है, इसमें बस आप लोग ये देखो कि ये है क्या। It is amount of air that a person move in. देखो ये जाओ ही मत, यहाँ पे बस इतना देखो सम, ये किसका सम होता है, tidal volume and inspiratory reserve volume और एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, तीनों को जोड़ तो जितना आंसर आएगा। अब ये आप लोग जोड़ जाड़ के देख लेना, हम लोगों ने वॉल्यूम डिस्कस कर ही लिया है ना। एंड, एंड इंस्पायरेटरी कैपेसिटी की बात करें, देखो इन सबको हम लोग हो सकता था काफ़ी डिटेल में देखते, बट सिंस आपके एग्ज़ाम बहुत पास में है तो इतना हम लोग यहाँ पे इस पर टाइम वेस्ट नहीं कर सकते। आप लोग सिंपली ये सब चीज़ें देख लेना, ठीक है। इसमें बस जोड़ जोड़ना है, जैसे थर्ड वाले में आप लोग को जोड़ना है टाइडल वॉल्यूम को, इंस्पिरेटरी रिजर्व, रिजर्व वॉल्यूम को। अच्छा एक्सपायरेटरी वाला देखो सिंपल है, it is simply amount of air exhaled by a person, यानी कितना, यानी सिंपल ब्रीथिंग में जितना एक्सहेल्ड करता है कितना, पाँच सौ एम एल, तो ये पाँच सौ एम एल हो गया। और लास्ट में जो हमारा रेसिडुअल कैपेसिटी है, तो इसमें क्या होगा, इसमें आप लोगों को जोड़ना है एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम को और रेसिडुअल वॉल्यूम को। तो इस तरीके से हमारा यहाँ पे लंग कैपेसिटी और Lungs Volume होता है। एंड यहाँ पे, यहाँ पे हमारा Respiratory System एंड होता है। I hope कि आप लोग के Respiratory System से जुड़े डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर कोई डाउट है तो आप लोग बताना। मिलते हैं हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.